हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ जो आपको बहुत पसंद आएगी। ये रेसिपीज़ बिगनर्स के लिए है। अगर आपको खाना बिल्कुल भी नहीं आता तब भी आप इन रेसिपीज़ को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए देर नहीं करते और रेसिपी शुरू करते हैं। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो सबसे पहले ये इंस्टेंट इडली की रेसिपी है। जो पैकेट आते हैं ना, इंस्टेंट मिक्स आते हैं, जो प्री मिक्स आते हैं, तो वो हमने ले लिया है और उसको एक बाउल में डाल दिया है। तो ये रेसिपी जैसे कि मैंने बोला है कि बिगनर्स भी बड़े आसानी से बना सकते हैं। और इसमें बस हमें दही मिक्स करना है। पैकेट में मेंशन रहता है कि इतना दही मिक्स करना है और फिर इसमें बस एक चम्मच हमें ऑयल मिक्स करना है। तो दही हमने जैसे एक कटोरी जो प्रीमिक्स है तो एक कटोरी हमने दही लिया है और एक चम्मच ऑयल लिया है। इसको पहले हमें ड्राई ही ऐसे मिक्स कर लेना है, उसके बाद हम पानी डाल के थोड़ा-थोड़ा मिक्स करते रहेंगे। और अच्छा सा जो इडली का बैटर होता है ना, हमें उसी तरीके से तैयार करना है। और ध्यान रहे कि हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाना है और मिक्स करते जाना है, जिससे कि हमारे बैटर में बिल्कुल भी लम्स ना पड़े। ये रेसिपी कोई भी बना सकता है, जिसको खाना बनाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तब भी वो इस रेसिपी को बना सकता है, क्योंकि ये बहुत आसानी से बन जाती है। लोगों को लगता है ना खाना बनाने में बहुत टाइम लगता है और बहुत मेहनत लगती है, पर ऐसे कुछ नहीं है। कुछ-कुछ रेसिपी ऐसी होती हैं जो बहुत आसानी से बन जाती हैं। तो बस हमारा बैटर बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। दस मिनट के लिए हम इसको ढककर रख देंगे और 10 मिनट बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और अगर आपको लगेगा कि आपका बैटर थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसमें और पानी ऐड कर लें कि अच्छे से मिक्स कर दें। और बस हमें इसमें जो मिक्स आया है, मतलब प्री मिक्स आया है, वो हम डाल देंगे। और जैसे इनो होता है ना, उसी तरीके से एक पैकेट आया है, तो वो हम इसको मिक्स कर देंगे, जिससे कि हमारा बैटर ना अच्छे से फूल जाए। जैसे हम इनो डालते हैं ना, वही सेम चीज़ ही है। तो बस देखिए कितने अच्छे से हमारा बैटर फूल गया है। बस जब हम ये सब चीज़ें डालते हैं ना, जैसे इनो डालते हैं या कुछ ऐसी चीज़ डालते हैं, तो एक ही साइड हमें मिक्स करते रहना है, जिससे कि अच्छे से फूल जाए। अब हम इसमें इडली के स्टैंड में डाल देंगे और इसको डालने से पहले सब में हमने थोड़ा-थोड़ा ऑयल लगा लिया, जिससे कि जो हमारी इडली है वो अच्छे से निकल जाए और बिल्कुल भी ना चिपके। अगर आप माइक्रोवेव में रख रहे हैं तो इसको चार से पाँच मिनट में आराम से हो जाएगी। चार मिनट में तो ये आराम से हो जाएगी। अगर आप गैस पे रख रहे हैं तो इसको सात से आठ मिनट लगेंगे। गैस वाले जो स्टैंड आता है ना स्टील का, तो उसमें रख रहे हैं सात से आठ मिनट लगेंगे। माइक्रोवेव में चार मिनट में आराम से हो जाएगी। तो देखिए हमारी इडली बिल्कुल तैयार है और ये चिपक भी नहीं रही है। और बस हम इसको निकाल लेंगे, ये आसानी से निकल भी जाएगी।
निकालने के लिए हमें एक स्पून की हेल्प से आसानी से निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरीके से निकाल लेंगे। और ये बीटरूट है, इडली है, बहुत ही हेल्दी इडली है। और ये रागी के फ्लोर से और बीटरूट मिक्स है, प्री मिक्स मतलब हेल्दी प्री मिक्स था तो इसलिए हमने मंगाया है। तो ये बहुत ही आसानी से भी बन जाती है और हेल्दी भी है। तो आप इसको ब्रेकफास्ट में आसानी से बना सकते हैं। इसको कोई भी चटनी के साथ खा सकते हैं, सॉस के साथ अगर आपको पसंद है तो उसके साथ भी आप खा सकते हैं, या जैसे इमली की चटनी या टमाटर की चटनी, आ, मतलब नारियल की चटनी, जो भी चटनी के साथ आपको पसंद है वो आप इसमें खा इसके साथ खा सकते हैं। तो मैंने इसके साथ नारियल की चटनी बनाई है क्योंकि मेरे पास जो नारियल पड़े हुए थे आ, मतलब जो गीला वाला नारियल होता है ना, पानी वाला, वो पड़ा हुआ था, तो मैंने फटाफट इसकी चटनी भी बना लिया है। बस हमारी इडली बिल्कुल बनके तैयार हो गई हैं और ये झटपट बन जाती हैं। कभी आपको दस मिनट में ही, मतलब हाँ दस मिनट रेस्ट करने के लिए और दस मिनट में बीस मिनट में आपका फटाफट तैयार हो जाएगा ब्रेकफास्ट। ये देखिए मैंने चटनी भी तैयार कर लिया, उसमें तड़का भी लगा लिया है। बस हमारी इडली तैयार है।
अब मैंने एक खीरा लिया है, खीरे को छील लेंगे और इसको हम कट करेंगे। तो कट मैं अलग तरीके से बताऊंगी किस तरीके से हमें कट करना है। कट करने के लिए हमने पीलर लिया है, जिससे हम आलू छीलते हैं ना, वो हमने लिया है और इस तरीके से हमें इसको कट करना है। तो इस तरीके से हमें लंबे लंबे जो टुकड़े हैं वो कट कर लेंगे, पतले पतले स्लाइस हम निकाल लेंगे जो खीरे के, और इसके बाद हम इसका रायता बनाएंगे। तो ये बहुत टेस्टी मतलब डिफरेंट तरीके का रायता होता है। अगर कोई गेस्ट आएंगे तो आप इस तरीके से का सर्व करोगे ना तो उनको बहुत अच्छा लगेगा, उनको थोड़ा चेंज लगेगा, हमें भी खुद चेंज ही लगता है। तो हमने इस तरीके से काट लिया है और इसके बाद हम इसमें दही डालेंगे। तो ये मैंने दही डाल दिया है। ये एक बाउल में पहले से ही आप दही ले लें, उसको अच्छे से फेंट लें, उसमें मसाले डाल लें, उसके बाद ये खीरे के पीसेस डाल दें। तो इसमें हम मसाले डालेंगे। तो मसाले में लाल मिर्च पाउडर और नमक, और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे। अगर आपको चाट मसाला ऐड नहीं करना तो आप इसमें जीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस हमें थोड़ा सा ही ऐड करना है और इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा जो रायता है वो बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। फटाफट जो इंस्टेंट रायता होता है ना, आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा लग दिख रहा है और खाने में भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा है। तो ये भी बिगिनर्स के लिए है, बिगिनर्स इसको आसानी से बना सकते हैं। तो ये सारी रेसिपी ना झटपट बन जाएंगी और ये हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी हैं सारी रेसिपी। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है ना हमारा रायता, और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये जो खीरे के टुकड़े आते हैं ना लंबे लंबे, तो वो क्रंच होते हैं तो अच्छा लगता है। अब देखिए हमने सोया बड़ी ली है और ये सोया बड़ी बहुत ही हेल्दी होती है, प्रोटीन से भरपूर होती है। तो इसको मैंने पहले से ही सोक कर दिया था, तो 10 से 15 मिनट हमें सोक करके रखना है जिससे कि जो हमारी सोया बड़ी है अच्छे से सॉफ्ट हो जाए।
सॉफ्ट होने के बाद इसको हमें इस तरीके से निचोड़ के और दो तीन बार पानी से धोना है। दो तीन बार धोने के बाद इसको हर बार ही इस तरीके से पानी निकाल लेना है, फिर दूसरा पानी डालना है, फिर निकाल लेना है। तो थोड़ा सा हमने एक कढ़ाई में ऑयल लिया है, उसमें जीरा डाल दिया है। जीरा डालने के बाद हमने जो कैप्सिकम होती है ना पतला पतला काट लिया था और प्याज भी हमने पतली पतली काट लिया, तो वो हमने ऐड कर दिया है। तो ये भी झटपट बन जाता है, बस थोड़ी सी क्वांटिटी में जैसे बनाना है तो आप इनको फटाफट बना सकते हैं। तो बस हमें थोड़ा सा सॉफ्ट करना है, ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना, बस थोड़ा सा ही हमें सॉफ्ट कर लेना है। जब ये हमारे प्याज और कैप्सिकम अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं तब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। थोड़ा सा धनिया पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर, और इसके बाद हम इसमें हल हल्दी डालेंगे। तो लाल मिर्च की जगह आप हरी मिर्च भी पतला पतला बारीक कट करके डाल सकते हैं। तो हरी मिर्च अगर डालना है तो आप पहले ही डालें, जब हमने प्याज और कैप्सिकम डाला उसके पहले आप हरी मिर्च डाल दें, फिर प्याज कैप्सिकम डाल दें। अब हम इसमें सोया बड़ी डाल दी है और इसको बस थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना, बस एक से दो मिनट तक रोस्ट करना है। और इसके बाद इसमें हम थोड़ा सा ऊपर से चाट मसाला डाल देंगे, जिससे कि जो हमारी सोया बड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर आपको प्रोटीन खाना है, प्रोटीन, ये प्रोटीन इसमें बहुत सारा होता है। अगर आपको प्रोटीन चाहिए, अगर आप वर्कआउट करते हैं या कोई भी एक्टिविटी ज़्यादा करते हैं, स्पोर्ट्स करते हैं, तो आपको प्रोटीन की अगर ज़रूरत है तो आप इस तरीके की रेसिपी आप बना सकते हैं।
तो
दोस्तों आज की हमारी ये रेसिपी कैसी लगी? ये बहुत ही आसान थी, ये बिगनर्स के लिए थी और ये हेल्दी रेसिपी थी। तो अगर आपको हेल्दी रेसिपी ट्राई करना तो आप इस तरीके की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.